Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हो आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे, ठीक ठाक होंगे और अपना अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। और आप सभी को हरे कृष्णा, राधे राधे। तो आज है पहला नवराता, तो नवरात्रों की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ मेरे पूरे परिवार की तरफ से। तो जैसे ही पितृपक्ष समाप्त होता है वैसे ही माता के आगमन की तैयारियाँ शुरू हो जाती हैं। तो सबसे पहला हमारा जो काम होता है वो होता है घर की साफ़ सफाई करना। तो घर की साफ़ सफाई तो मैंने सारी कर ली है और साफ़ सफाई करते समय मेरी तबीयत हो गई थी थोड़ी सी ख़राब, तो इसी वजह से मैं आप आपके साथ कोई भी वीडियो शेयर नहीं कर पाई, तो उसके लिए सॉरी। तो घर की साफ़ सफाई तो हो गई थी लेकिन मंदिर की रह गई थी। तो मंदिर ये मेरी बेटी साफ़ कर रही है क्योंकि मैं स्थिति में नहीं थी कि मैं मंदिर साफ़ करूँ, तो इसीलिए मेरी बेटी ने ही फिर सारा मंदिर की जो साफ़ सफाई करी और जो भी पूजा पाठ है पहले दिन नवरात्रि की मेरी बेटी ने ही करी है। तो मंदिर तो अच्छे से साफ़ हो गया, जो उसके अंदर कवर लगा हुआ था जिसे सेल्फ एडहेसिव पेपर कहते हैं, तो उसको भी चेंज कर दिया। तो पहले गोल्डन कलर का लगा हुआ था तो अब रेड कलर का लगाया, जो कि देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है। और ये जो ड्रॉर है अब इनको भी साफ़ कर लिया जाए। और पितृपक्ष के साथ साथ हमारी कहीं ना कहीं नवरात्रों की तैयारियां भी चलती रहती हैं, क्योंकि जैसे साफ़ सफाई करनी होती है तो वो एक दिन में तो नहीं हो सकती, तो इसीलिए पितृपक्ष में साफ़ सफाइयाँ भी चलती रहती हैं घर की। और नवरात्रों का जो थोड़ा बहुत सामान था वो मैंने पितृपक्ष से एक दिन पहले ही ले आई थी और कुछ सामान मैंने जब लक्ष्मी व्रत पड़ा था तब ले आई थी, जो भी पूजा सामग्री थी। तो बस यही था कि वीडियो मैं आपके साथ शेयर नहीं कर पाई किसी वजह से, तो चलो जो होता है अच्छे के लिए ही होता है। तो मंदिर अच्छे से साफ़ हो गया और अब चावल भी कलर कर लिए जाएं। तो ये तीन कलर के कलर करने हैं चावल, येलो, ग्रीन और पिंक, क्योंकि इससे हम बनाएंगे अष्टदल कमल। तो ये जो जितनी भी तैयारी है ये रात के समय में ही हमने कर ली थी। और ये पंचमेवे का जो प्रसाद है जो माता रानी को नौ दिन भोग लगेगा, पंचमेवा यानी पांच तरह का ड्राई फ्रूट, तो ये भी रेडी हो गया। तो सारी तैयारी हमने रात को ही कर ली थी और अब सुबह का समय है। तो गोपाल जी तो स्नान करके तैयार होके बैठ गए हैं अपने सिंहासन पर और अब बनाएंगे अष्टदल कमल, क्योंकि इधर हमने कलश की स्थापना करनी है। और ज़्यादातर तैयारी हमने रात के समय में ही कर ली थी। तो ये देखिए ज्वारे भी हमने भिगो दिए थे और जितनी भी पूजा सामग्री या जो भी सामान सुबह के समय चाहिए था तो वो यहाँ पर ही हमने इकट्ठा कर लिया था। और ये देखिए कन्नू भी लगी हुई है तैयारियों में नवरात्रि की।
और अब ये जो मिट्टी का पात्र है, इस पे भी स्वास्तिक बना लिया जाए, क्योंकि इसमें ज्वारे बीजेंगे हम। और इस पे जो कुमकुम और अष्टगंध चंदन से तिलक लगा के इसने अच्छे से डेकोरेट भी कर दिया है और मूली कलावा भी बाँध दिया है। तो बस सारी पूजा पाठ हो गई है और कलश स्थापना भी कर ली है, खेतरी भी बीज दी है, जिसे ज्वारे कहते हैं, वो भी बीज दी हैं। और अब कर लेते हैं माता अम्बे की आरती और आरती के साथ साथ जयकारा भी लगाएँगे माता रानी के नाम का। और मेरे साथ आप सभी मिलकर बोलिए, जय माता दी, ज़ोर से बोलो जय माता दी, सारे बोलो जय माता दी, प्रेम से बोलो जय माता दी। और कमेंट बॉक्स में भी जय माता दी लिखना बिल्कुल मत भूलिए। और जिनको भी माता रानी से प्यार है वो तो बिल्कुल नहीं भूलेंगे कि कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखना है। तो यहाँ पर हमने ज्वारे यानी खेतरी बीजी है और कलश की स्थापना भी यहीं पर करी है, क्योंकि मंदिर है छोटा तो मंदिर में तो नहीं आ सकता था, इसीलिए हमने यहाँ पर करी है। तो बस जैसे भी बच्चे पूजा पाठ कर पाए या उनसे हो पाई तो बस वही मैंने आपके साथ छोटी सी वीडियो शेयर करी। तो काफ़ी दिन हो गए थे मुझे कोई वीडियो अपलोड ना करे हुए, तो चलो कोई बात नहीं, अब मेरी तबीयत एकदम ठीक है तो अब आपको रेगुलर वीडियो मिला करेगी और बच्चों का शोर भी आपको अब पीछे से काफ़ी सुनाई दे रहा होगा। तो बस यहीं तक थी आज की ये वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे, जय माता दी।